ही गाईस, वैलकम बैक टू मैं यूटुब चेनल, यूनेक फैक्ट्स वीडियो में मैं आपको चोका देने वाले मज़िदार फैक्ट्स के बारे मैं बताऊंगा लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले, अपने मेरा पहला वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं और अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए चलो शुरू करते हैं नमर वन कोई भी मनुश्य के जन्मा के बाद उसके उम्र जिसे जिसे बढ़ती है वैसे वैसे उसके सरीड के सभी अंगों का विकास होता है पर आखे कभी नहीं बढ़ती है क्या आपको मालूम है क्या आपने कभी कुट्टो को चोकलेट किलाई है अगर नहीं किलाई है तो सुन ये चोकलेट कुट्टो के लिए खतरनाख होती है चोकलेट कुट्टो को किलाने से उनकी चाहन भी जा सकती है क्योंकि चोकलेट के अंदर मौजुद थियो ब्रुमाइन कुट्टे के दिल और पाचन तंत्रों को खत्तरनाग नुक्सान पहुचाता है नमबर त्री आपने सबसे बड़े पक्सी सामुर्ग यानि की सुतूर मुर्ग का नाम तो सुनाई होगा सबसे बड़े पक्सी शुतुर मुर्ग की आख उसके दिमाग से भी बढ़ी होती है क्या आपको ये मालूम था 4. अपने अंग्रे जी बासा के कई सारे बाक्ये सुने होगे और पड़े होगे लेकिन अंग्रेजी का सब्द I am अंग्रेजी बासा में सबसे छोटा पूर्ण बाक्य है नमबर पांच आसमान में हुर्थी वी तितली देखने में तो बहुत खुब सुरत लगती है लेकिन क्या आपको मालूमें वो स्वात का मजा अपने पेरों से लेती है नमबर छे आप आखे बंद करके अपने हाथ और पेरों से कई सारे काम कर सकते है लेकिन आपने कभी नोटिस किया है कि आप आखे कुल कर कभी छीग नहीं सकते नमबर साथ कोई हमें समय पूछता है तो हम समय गंडे, मिनिट, सेकन में बताते है लेकिन आपको मालूम नहीं होगा कि समय की वास्तक भी की काई पल है और पल सेकंड का सोवाईस से होता है नमबर हाट आपने कई सारे जानवरों को खेलते दोडते कुट्ते देखा होगा लेकिन आपने कभी हाथी को कुट्टे हुए देखा है वाक्तविक्ता यह है कि हाथी एक अकेला ऐसा जानो रहे जो कभी कूद नहीं सकता नमबर नो आपने कई अंग्रेजी के बाक्या पटे और सुने होगे लेकिन आपको बता दे यह अंग्रेजी का अकेला ऐसा बाक्या है जिसमें अंग्रेजी वर्ण माला के सब भी वर्णा मोचुद है वर दस आपने टीवी और मोबैल में इतियास के कई सारे युद देखे होगे लेकिन इतियास का सबसे छोटा युद 1896 में हुआ था जो जन्जी बार और इंग्लेंड के बीच में हुआ था जिसमें जन्जी बार ने 38 मिनिट में इंग्लेंड के साथ ने आत्मसमरबन कर दिया था नमबर 11 क्या आपको पता है कि सरीर का सबसे मजबूतं कौन सा होता है नहीं पता है तो सुनिए जीब इंशान के सरीर की सबसे मजबूत मासपेसी होती है पर बारा रेगिस्तान में चलने वाला उट एक ऐसा जानौर है जिनकी तीन पलके होती है जिससे वो रेगिस्तान में रेच से अपनी रक्षा करता है बर 13 आपने मोर कोयल जैसे इत्यादी पक्सी की आवाज गुंचते हुए देखी होगी लेकिन यह कोई नहीं जानता कि एक बतक की आवाज कभी गुंचती नहीं है नमबर 14 आपने ये तो सुना होगा कि सराब की अधिक मात्रा इंसान को मौत दे सकती है लेकिन आपने कभी सुना है कि सराब एक बीच्छू को भी मार सकती है दरहसल सराब की एक बुंद पिच्छू को पागल कर सकती है और वो मर भी सकता है नमबर 15 इस पुर्थवी पे कई सारे इंसान लेफ्ट हैंड से काम करते है तो कई सारे इंसान राइट हेंड से काम करते है लेकिन इंसान की तरह कुट्टे और बिल्ली भी लेप्ट हेंड ही हो सकते है अंबर 16, हम इंसान कई सारे डोक्यूमेंट पर फिंगर प्रिंट का यूश करते है और उसकी फिंगर प्रिंट अलग अलग होती है वेसे ही अलग-अलग इंसान की tongue print यानि की जिब की print अलग-अलग होती है 17. आपने गाहे और भेंस के दूद में से दई जमता देखा होगा लेकिन क्या आपने कभी उट के दूद में से दई जमता देखा है आच्छर्य की बात है कि उटके दूद में से कभी दही नहीं जम सकता अपने दर्या में से संख और मोती जैसे कई पदार्थ मिलते हुए देखा होगा लेकिन सामान्य मोती और दर्या में से मिले हुए मोती में ताफ़ात होता है दरसल प्राकृतिक मोती को यदि गलाया जाए तो वो सिरका बन जाता है नमबर उनीस इंसान जाकते हुए तो एक साथ कई सारा काम कर सकते है लेकिन सोता हुआ इंसान और कोई दूसरा कार्या नहीं कर सकता है पर समुद्री जीव डोलफिन एकी समय में सो भी सकती है और तेर भी सकती है नमबर बीस आखरी और सबसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स ये है कि समुद्रा में रहने वाले ही सबसे बड़ी जीव ब्लू वैल इतनी बड़ी होती है कि उसकी सिर्फ चीप का वजन एक आथी के वजन के बराबर होता है इससे ब्लू वैल का अंद्यचे तो लगा ही सकते है अब आपकी बारी आप कोमेंट में ये बताए कि आपको कौन सा फैक्ट अच्छा लगा और ये वीडियो अच्छी लगी होतों एक लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें और सब्सक्राइब करना ना पूले वीडियो पूरी देखने के लिए आपका धन्यवाद थेंक्यू फर वाचिंग चलदी और मज़ेदार फैक्ट लेकर आपसे मिलेंगे तब तक के लिए अलविदा